Power Byte के आज के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत करता हूँ। जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि ये सामर्थ्य से भरा निवाला है। क्या है कि इसमें हम परमेश्वर के अलौकिक कामों को लोगों की गवाहियों की शक्ल में देखेंगे, फिर सीखेंगे कि इन गवाहियों से कि किस तरह इन्होंने जिनकी गवाही है किस तरह चमत्कार पाए, ताकि आप भी उनसे सीख कर परमेश्वर के अलौकिक कानून जानें और अब आप भी चमत्कार को पा सकें। आज हम बात करेंगे बहन शीला की गवाही से। वो पचास साल से एक आंख से अंधी थी, वो मेरी सर्विस में आई और प्रभु यीशु ने उन्हें चंगियाई दी। पहले उनका वीडियो क्लिप देखेंगे, उसके बाद इनकी सर्विस का ये लाइव क्लिप है, उसके बाद उनकी वीडियो का क्लिप देखेंगे, उस पर हम बात करेंगे। आएँ और शीला स्कॉट की सर्विस का क्लिप देखते हैं। और I take the authority in the name of Jesus. I bind this blindness. Go in Jesus' name. All vision restored. Lord, Lord, I pray for she can read, she can read everything, Lord. From her right eye as left eye. Blindness go in Jesus' name.
Come on, praise him.
No, no. Go, go, go. Can you see now? Can you see? How many can, can you read? Bishop, take the testimony.
How many years? All your life? Right eye?
Yes, right eye. Right eye.
And now you can read the sign?
What's it say? आपने देखा कि किस तरह परमेश्वर ने ये चमत्कार किया, किस तरह बहन ने अंधी आंख जो पचास साल से अंधी थी चंगियाई पाई। तो क्या क्या बात थी, वो कौन सी रुकावटें थीं जिनकी वजह से पचास साल तक वो अपनी चंगियाई को ना पा सकीं। वो मसीह थी, मसीह घराने में पैदा हुई, मगर वो अपनी चंगियाई को ना पा सकीं। उनकी गवाही से कुछ सवाल जन्म लेते हैं। आ, आज ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक सवाल पर बात करेंगे। हो सकता है आपके मन में भी ये आ, सवाल हो, तो आए अब शीला की गवाही का एक वीडियो क्लिप देखते हैं। उस वीडियो क्लिप से हम सीखेंगे आज कि उन्होंने किस वो किस तरह आगे आई, कि वो क्या बात थी जिसने उनका विश्वास बढ़ाया कि उन्होंने चंगियाई पाए। आए और शीला स्कॉट की वीडियो का क्लिप देखते हैं।
Healing services, and he had a, a word of knowledge come forth. The word of knowledge was that God was gonna heal someone that was blind in the right eye. And three ladies came, went up, and as they got healed, he began to build my faith, because he didn't say how many numbers God was gonna heal. So I figured God could heal everybody in the room. So
आपने सुना कि शीला की गवाही में कि जब उन्हें वर्ड ऑफ नॉलेज मिला, जब उन्होंने वर्ड ऑफ नॉलेज सुना, वर्ड ऑफ नॉलेज क्या होता है? सबसे पहले बात करते हैं वर्ड ऑफ नॉलेज क्या होता है। इसे हिंदी में ज्ञान वचन कहते हैं। ज्ञान वचन, अ, क्या है? ये पवित्र आत्मा का वरदान है जो पवित्र आत्मा देते हैं। तो ये इस वरदान से हम बाद में सीखेंगे क्या फ़ायदा होता है। ज्ञान वचन जो है वो हमारी, अ, ज्ञान इंद्रियों से नहीं मिलता, हमारे कॉमन सेंस से नहीं मिलता। जैसे मैं आपसे बात करूं, अगर मैं किसी को सर पे हाथ रखे हुए देखूं, सर को दबाते हुए देखूं ऐसे कि वो सर में, सर को दबा रहे हैं, तो कहूं कि, कि मुझे लग रहा है कि आपके सर में, अ, दर्द है, वो तो जाहिर है, आप मैं देख रहा हूं, आप महसूस कर सकते हैं। तो क्या है कि ज्ञान वचन ये ईश्वरीय प्रकाशन होता है जो पवित्र आत्मा के द्वारा मिलता है। इसमें हाँ, इससे क्या होता है कि उसका विश्वास बढ़ता है, जिसको मिलता है उसका विश्वास बढ़ता है और देने वाले का भी विश्वास। जैसे मुझे, अ, पवित्र आत्मा ने ये ज्ञान वचन दिया, इस सर्विस से पहले जब मैं, अ, प्रार्थना में था एक दिन पहले, तो पवित्र आत्मा ने मुझे दिखाया कि उस सर्विस में, अ, लेडी आएंगी जिनकी एक आंख से अंधी होंगी। जब मैंने ज्ञान वचन दिया तो उस सर्विस में एक से ज़्यादा थी, अ, औरतें, बहनें जिनके एक आंख से अंधी थीं। तो इससे पहले क्या हुआ कि तीन और औरतें आईं जिन, जिन्होंने ज्ञान वचन मिला। उसके बाद शीला स्कॉट भी आगे आई। उन ज्ञान वचन के साथ उसके ये यकीन हो गया कि ये, ये मेरी ज्ञान इंद्रियों से नहीं मिला, ये मुझे नहीं पता था इसके बारे में, ये ईश्वरीय प्रकाशन है, ये ईश्वरीय प्रकाशन है। और इसके साथ उ-, उनका विश्वास बना और मेरे अंदर इसलिए विश्वास था कि मुझे इस, इन, इनके आने से पहले मुझे इस बात की इंफॉर्मेशन थी, मुझे पता था कि इस मैं, स-, सर्विस में ये चमत्कार होगा। तो ये, ए, जो ज्ञान वचन है खास समय पे खास व्यक्ति, एक से ज़्यादा व्यक्ति के लिए मिलता है। इससे फायदा क्या होता है? इससे फायदा मैंने जैसे पहले कहा कि इस, इसके साथ विश्वास बढ़ता है, उस व्यक्ति का जिसके लिए मिलता है और देने वाले का भी विश्वास बढ़ता है और यकीन हो जाता है कि ये ईश्वरीय प्रकाशन है। मैं आपको इसके बारे में एक और गवाही देता हूँ, आपको ऐसा साझा करता हूँ। मेरी एक मीटिंग थी, वहाँ पे परमेश्वर ने चमत्कार किए। अंधी एक बहन थी, वो ठीक हुई। फिर मैं एक के लिए दुआ कर रहा था, तो उससे एक सर्विस पहले, एक दिन पहले पवित्र आत्मा ने मुझे बताया था कि वहाँ पे कोई जवान लड़की है जिसके दाएँ फेफड़े में दर्द है और सांस की तकलीफ है। जब मैं उस व्यक्ति के लिए दुआ कर रहा था तो पवित्र आत्मा ने एकदम मुझे याद कराया कि यहाँ पे एक जवान लड़की है, उसके बारे में रुक। और मैं रुका, मैंने रुक कर कहा कि जहाँ इस सर्विस में कोई जवान बेटी है जिसके सांस की तकलीफ है, प्रभु यीशु से चंगाई देना चाहता है, तो एकदम एक चीख की आवाज आई। तो एक जवान लड़की आई, उसके लिए मैंने प्रार्थना की और उसे एकदम चंगाई मिली। उसके बाद उसने पूरे चर्च को गवाही दी, कहती है कि मैं परमेश्वर से ये सवाल कर रही थी कि अगर मुझे आप शफा देना, चंगियाई देना चाहते हैं तो अपने खादम को, अपने सेवक को रोक कर कहें कि मुझे बुलाएं। कहते अभी मैंने ये अपने दिमाग में ये बात चल रही थी तो मैंने कहा कि मुझे यकीन हो जाएगा कि मुझे चंगियाई मिलेगी। तो जब उसने अपने दिल में भी सोचा ही था तो एकदम पवित्र आत्मा ने मुझे रोका और मुझसे कहा कि कहो कि यहाँ पे एक बहन है। मैंने कहा तो वो कहती उसी टाइम मुझे यकीन हो गया। कहती इसलिए मैंने चीख मारी कि ओ my खुदाया, परमेश्वर आप कितने भले हैं, आप मेरे दिल की बातों को जानते हैं, मेरे दिल के राज जानते हैं। तो इसे यकीन हो गया कि ये ईश्वरीय प्रकाशन है। तो यही है ज्ञान वचन, वर्ड ऑफ नॉलेज। इसके बाद अब आपके दिल में शक ना रहे कि लोग कहते हैं, कुछ लोग कहने की कोशिश करते हैं कि ये सेवक को किसने बताया, किसी ने पहले कहा होगा। हाँ, मुझे पहले पता चलता है, मुझे पवित्र आत्मा के द्वारा। तो आज हमने सीखा कि वर्ड ऑफ नॉलेज, ज्ञान वचन क्या होता है। तो अगले जो Power Bytes में हम एक दूसरे सवाल पे बात करेंगे कि ये ए, क्या बात थी, वो क्या रुकावटें थी कि 50 साल तक शीला बहन रुकी रहीं और उस चमत्कार को ना पा सकी। तो अगले Power Byte में मिलेंगे। God bless you.